Welcome back to civil structure tech Guruji YouTube channel. Defence stocks including जो शिप्स की मरम्मत की जो रिपेयर कंपनियां हैं, तो defence stocks as well as ship building जो स्टॉक्स की जो कंपनियां हैं उसमें ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई है। भारत को 2030 तक जहाजरानी क्षेत्र में शीर्ष 10 देशों और 2047 तक शीर्ष 5 देशों में शामिल करने के लिए सरकार जल्द ही एक नई पोत निर्माण और मरम्मत नीति लेकर आएगी। भारत को 2030 तक जहाजरानी क्षेत्र में शीर्ष 10 देशों और 2047 तक शीर्ष 5 देशों में शामिल करने के लिए सरकार जल्द ही एक नई पोत निर्माण और मरम्मत नीति लेकर आएगी। पतन, पोत परिवहन और जल मार्ग मंत्रालय के सचिव टी के रामचंद्रन ने कहा है कि भारतीय जहाजरानी बाजार की जरूरतों से उत्पन्न जबरदस्त मांग को भारतीय शिपयार्ड पर्याप्त रूप से लक्षित करता है। इसके कारण 2047 तक 20 लाख करोड़ रुपए से अधिक के अवसर निर्माण हो सकते हैं। तो श्री रामचंद्रन ने कल इस मुद्दे पर एक कार्यशाला की अध्यक्षता की, जिसमें विभिन्न सरकारी मंत्रालयों, विभाग, शिपिंग ऑपरेटर्स, सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ कई निजी शिपयार्ड सहित 50 संगठनों के 100 से अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इस बैठक में भारत के भीतर जहाज निर्माण और मरम्मत क्षेत्र को फिर से सक्रिय करने और इसे भारत के महत्वाकांक्षी मैरीटाइम इंडिया विजन 2030 और अमृतकाल विजन 2047 के साथ सभी मिलाकर एक रणनीति बनाई जाएगी, जिसमें जहाज निर्माण और मरम्मत के क्षेत्र में भारत की वर्ल्ड लेवल की रैंकिंग बनाने में 20वें स्थान से आगे बढ़ाकर 10 तक पहुंचाने के लिए साहसिक लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अगर डिफेंस स्टॉक में देखें तो सबसे बड़ी डिफेंस के स्टॉक हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स 5615 पर टुडे 1.81% बढ़ा हुआ है, जो कि एक साल में दुगना होकर के यदि एक महीना का देखें तो 29% इसे रिटर्न दिया है। If you see the Bharat electronics, ये भी 2.25% बढ़ा हुआ है, जो कि 324 रुपये पर। अगर एक महीना का देखें रिटर्न तो 26% है, अगर एक साल में ये 165% रिटर्न दे चुका है। यदि मैजागन डॉक शिप बिल्डर्स को देखें तो इसमें अच्छा खासा तेजी आई है। मंत्रालय में जो एक निवेश के लिए जो उनको सूचना दी गई है एक बोर्ड मीटिंग में, जिसमें 100 ship builders including government and private सभी ने भाग लिया, जिसमें फिर से जो जहाज निर्माण की और मरम्मत की जो सभी कंपनियों को स्ट्रेंथनिंग करने की बात कही गई है, ताकि वर्ल्ड के 10 जो शिप बिल्डर्स स्थान में आ सके। अभी गवर्नमेंट एक तुरंत ही एक प्रस्ताव लाएगी जिसको सदन में रखेगी। इस तरह से आज मझगांव डॉक में डॉक में काफ़ी वृद्धि देखी गई, चार परसेंट अप है इस समय दस बज के पंद्रह मिनट पर। Five thousand eight hundred eight है, जो कि आपको एक महीने में दुगना हो चुका है, एक सौ सोलह परसेंट रिटर्न दिया है। यदि आप एक साल का देखेंगे तो चरगुना के आसपास हो चुका है, तीन सौ बावन परसेंट रिटर्न दे करके। और इसमें गवर्नमेंट की हिस्सेदारी एट्टी फोर परसेंट से ऊपर है, तो इसमें ओ एफ एस वगैरह भी आने की चांसेस है। और चूँकि इसको नवरत्ना भी कल नवरत्ना में इसको शामिल कर लिया गया मझगांव डॉक्स यार्ड को, तो इसमें उनको काफ़ी सहूलियत मिलेगी डिसीजन लेने में, फंड राइजिंग करने में। और जो कंपटीशन बिड होते हैं इवन फॉरेन कंट्री से या इंडियन कंट्री से जो बिडिंग होते हैं डिफेंस के, जो उनको बनाना है शिपयार्ड ये सब, उसमें भी इनको प्रायोरिटी मिलेगी since it is declared Navratna by the government of India for the Mazagon Docks yesterday. तो कल ये बीस परसेंट उछाल में बंद हुई थी और आज भी इसमें तेज़ी बनी हुई है। Heavy buying had been seen in this stocks. उसी तरह के स्टॉक्स है बीडीए लिमिटेड, जो कि डिफेंस के स्टॉक्स है और मिसाइल बनाती है। और चंद्रयान में भी इसने काफ़ी इसमें बढ़ चढ़ के भाग लिया था, इन्होंने बनाया बनाया था। और भविष्य में भी अभी तुरंत एक प्रस्ताव चल रही है जिसमें अगला मिसाइल बनाएंगे, उपग्रह बनाएंगे चंद्रमा पर जाने के लिए। तो आज भी ये 2.92% बढ़ा हुआ है, चूँकि डिफेंस के स्टॉक्स है, ये मिसाइल बनाती है, प्लस जो रॉकेट्स वगैरह जाते हैं चंद्रमा की तरफ आकाश में, उसको भी ये तैयार करते हैं with the help of private associations and private construction firms and private institutions. तो इसमें भी अगर एक महीना में देखें तो 20% इसमें रिटर्न दी है, अगर एक साल का देखें तो 213% रिटर्न दे करके बहुत अच्छा खासा इसमें रिटर्न दिया है। बट इसकी price and book value 17.5 है और पी रेशियो 103 है। तो P ratio 103, it means very expensive stocks, but लोगों का इसमें पी रेशियो जब बहुत ज़्यादा हो रहा है, मीन्स लोगों का इसमें विश्वास ज़्यादा बढ़ रहा है, तभी ये स्टॉक्स ऊपर की तरफ जा रही है। और लोग even very high expensive stocks होने के बावजूद with price earning ratio 103 and 103 and price book value 17.5, तो बुक वैल्यू से 17 गुना 18 गुना ज़्यादा पे भी इनकी जो रेट है स्टॉक मार्केट का बड़ा डायनामिक्स का 1733 पे, उसको भी देने के लिए तैयार है। यदि COCHIN SHIPYARD को आप देखेंगे तो 2874 पर आज 7.23% अप है। इसकी मार्केट कैप 75,600 है, इसकी हाई है 2880 और लो है 285। इसकी अगर आप रिटर्न देखेंगे तो तीन महीने का रिटर्न देखेंगे तो यह है 148% और अगर छः महीने का रिटर्न देखेंगे तो दो सौ तिरानवे परसेंट अप है। एक साल में ये स्टॉक्स आठ सौ उनतीस परसेंट दे करके ये नौ गुना बढ़ चुकी है and Cochin Shipyard still going very high. अगर गार्डन रीच शिप बिल्डर को देखेंगे तो टू सेवन फोर थ्री पर two point seven seven percent up है। इसकी जो मार्केट कैप 31,471 है, 52 वीक हाई है 2744 एंड लो है 263। तो 52 हाई वीक को उसने बना लिया है टुडे और नए नए हाई बनाते जा रहा है। अगर इसकी प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे तो 74.5% है और इसकी जो प्रॉफिट ग्रोथ है 62.8% क्वार्टर टू क्वार्टर्स, कोई भी प्लेज नहीं है। और इसकी अगर आप डेप्ट अब इक्विटी रेशियो को अगर बात करें तो मात्र 0.04 है। इसका मतलब है कि Garden Reach Shipyard is very debt free company और इसको बहुत बांग्लादेश से और कई दूसरे देशों से भी बहुत ह्यूज अमाउंट में ऑर्डर मिले हैं, मोर देन 500 करोड़ अभी रिसेंट ऑर्डर मिले हैं। इस कारण से काफ़ी आगे की ओर तेज़ी में बढ़ते जा रही है। इसकी प्राइस अर्निंग रेशियो को अगर बात करें तो वह है 87.9%, 87.9। तो प्राइस रेशियो 87 होते हुए भी ये लोगों का बहुत अट्रैक्शन का कारण बना हुआ है और even though it is very expensive but लोग खरीद रहे हैं इस स्टॉक्स को। Since its earning is R O C is 28% and R O E is 23% और प्रमोटर होल्डिंग 74.5% और इसने अच्छा खासा रिटर्न दिया है पिछले क्वार्टर में और आने वाला क्वार्टर में भी उम्मीद है कि इसको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलने की उम्मीद है। भारत अर्थ मूवर लिमिटेड जिसका शॉर्ट फॉर्म BEML है, ये भी 16.64% अप है जो कि 5430 है। इसने अपने ऑल टाइम हाई बनाया है today. BEML Limited manufacturing a wide range of heavy earth moving equipments catering to the mining and construction industry, vehicles for defense forces and coaches for the metro and Indian Railways. तो BEML जो है ये आपको डिफेंस सेक्टर में है जो कि हैवी व्हीकल्स मिलिट्री के लिए बनाता है, प्लस मेट्रो के लिए, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए बनाता है। तो इस तरह से BEML में भी काफ़ी तेज़ी बनी हुई है। 16.64% की आज इसने ऑल टाइम हाई बनाई है 5430 में और बाइंग इंटरेस्ट काफ़ी आया है इस स्टॉक्स में। इसकी जो मार्केट कैप अगर देखेंगे तो 22,611 करोड़ है और इसकी हाई ऑल टाइम हाई जो बनाया है 5464 है, लो है 1519 की। स्टॉक पी है 80। Still the stock is very expensive but still people are buying it for its future plan is very good. Rate of return, rate of R O C अगर फेस वैल्यू देखें 10 की है, आर ओ सी 15 की है, आर ओ ई 11 की है और प्रमोटर होल्डिंग्स जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है 54% है। ये कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है। मात्र जो आपकी डी रेशियो है, डेप्ट इंटू इक्विटी रेशियो मात्र 0.03 है। और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर देखें तो दो सौ बेरासी करोड़ की है। तो लास्ट जो आपकी फोर्थ क्वार्टर थी उसमें दो सौ सत्तावन करोड़ का इसने नेट प्रॉफिट कमाया है।
और इसकी जो अगर रिजर्व की बात करेंगे तो रिजर्व भी इसने अच्छा खासा है इसके पास, जो प्रॉफिट जो है डिविडेंड नहीं देकर के रिजर्व में रखते हैं for the company expansion and other things के लिए रखते हैं, सो दैट कभी कंपनी अगर कोई नया एक्सपांसन करे, नया कोई प्लान करे तो उसमें ये रिजर्व से पैसे खर्च करते हैं या कोई बोनस या दूसरी तरह के इशू भी लाते हैं ये आउट ऑफ दिस रिजर्व्स। तो इसकी रिजर्व है 2626 करोड़ रिजर्व है। और इसकी जो प्रॉफिट की वेरिएशन है तीन साल की अगर देखें तो 60.2% की है। और लास्ट क्वार्टर के क्वार्टर टू प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो 87.3% है। कोई प्लेज नहीं है। If you see the return then today तो 12 से लेकर 15% तक आज की इंटरडे है। एक हफ्ते में 16% अप है, एक महीने में 38%, तीन महीने में 57.9%, छः महीने में 80%, एक साल में लगभग ढाई गुना हो चुका है। तो BEML में अच्छा खासा आज की तेज़ी दिखाई गई है, जिसमें फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड थर्टी पर लगभग 17% ऑफ है टुडे। तो उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम आ सके। Civil structure Tech-Guriji engineer Hari कोई भी स्टॉक्स को ना ही रिकमेंड करता है, ना ही परचेज करने के लिए कहता है ऑन माई रिकमेंडेशंस, क्योंकि आप अगर खुद का रिसर्च करेंगे तो आप पर भरोसा होगा। Since as a long term investor entering in any stocks that is you are being the part of that company, तो hold down stocks for your long term gain, क्योंकि आप एक कंपनी के पार्ट होते हैं तो always enter in the blue chip company with डेप्ट फ्री कंपनी। और जो इसकी जो स्टैक्स बहुत कम स्टैक्स है उसमें एंटर नहीं करे प्रमोटर की, जो प्रमोटर स्टैक्स अपनी बेच रहे हैं उससे निकलने की कोशिश करे एंड सब कुछ ध्यान में रख कर ही इन्वेस्ट करे। और एक साथ आपके फंड को कभी इन्वेस्ट नहीं करे, कर्ज लेकर के कभी इन्वेस्ट नहीं करे, अपने घर के जो संपत्ति है इसको बेच के कभी इन्वेस्ट नहीं करे। आप अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो थोड़े थोड़े मात्रा में ही करें, क्योंकि कैपिटल आपकी लिमिट है, सभी की लिमिट है, पूरे पैसे आप स्टॉक में नहीं लगा सकते। Since it very risky market, nobody is not कल क्या होगी, मार्केट क्रैश भी कर सकती है, मोमेंटम कहाँ तक बनेगी कोई नहीं जानता है। तो अगर प्रॉफिट है तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करते चले, और जब भी नीचे आए तो उसको आप डिप में खरीद सकते हैं उसी स्टॉक्स को। तो फंड को अपन अच्छा पोजीशन बनाए रखें, सो दैट कोई भी अगर सीवियर कंडीशन हो जाए मार्केट में तो आपको ज़्यादा लॉसेस नहीं हो और ज़्यादा आपको एक टेंशन नहीं हो। तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी बुक करना बहुत अच्छी बात है मार्केट में। See market has going all time high, profit booking भी हो रही है, तो उसका आप ध्यान रख कर ही आगे की ओर चले। Thank you very much. हम अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Here engineer Hari for civil structure tech Guru ji. जय हिंद।